Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज भी करेंगे आपके साथ चर्चा आपके अपने दैनिक राशिफल को लेके और जानेंगे कि पंचांग क्या कहता है और पंचांग और दैनिक राशिफल ये किस तारीख के हैं। तो साथियों, ये पंचांग आप जो आज हम आपसे जिसकी जानकारी साझा करने जा रहे हैं और जो दैनिक राशिफल है आपका, दोनों ये दिनांक 15 अप्रैल सन 2024 दिन सोमवार, विक्रम संवत 2081 के हैं। हिंदी का महीना अभी चैत्र का महीना चल रहा है, पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष, तिथि होगी सप्तमी, नक्षत्र होगा पुनर्वसु और योग रहेगा सुकर्मा, करण होगा वणिज और राशि रहेगी मिथुन। लेकिन चंद्रमा आज रात्रि आठ बजकर उनतालीस मिनट पर अपनी मित्र राशि मिथुन से निकल करके अपनी स्वयं की राशि कर्क में करेंगे प्रवेश। राहु काल की समय अवधि रहेगी प्रातः सात बजकर इकतीस मिनट से लेकर प्रातः नौ बजकर आठ मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त का जो शुभ समय अवधि है वह प्रातः ग्यारह बजकर पचपन मिनट से लेकर के दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब आपके साथ करेंगे चर्चा आपके दैनिक राशिफल के विषय में और ये जानेंगे कि मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक जो भी हमारे सभी जातक हैं उनका आज 15 अप्रैल 2024 कैसा रहने वाला है, ये हम जानेंगे ग्रह गोचर की जो इस समय वर्तमान स्थिति बनी हुई है उसके आधार पर। आरंभ करेंगे मेष राशि से, यानी कि जिनका एरीज साइन है। तो जानेंगे कि आज का दिन आप मेष राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। आज का दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम दिन रहने वाला है। क्यों रहने वाला है, ऐसा हम क्यों कह रहे हैं? ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं साथियों कि आज के दिन जो भी कार्य आप करेंगे उसमें तो सफल होंगे ही और कोई अच्छी यात्रा भी आप कर सकते हैं, उसका आनंद भी ले सकते हैं और भाग्य का भी भरपूर आपको सहयोग मिलेगा पूरे दिन। अब भाग्य का सपोर्ट मिलने से आपके जो रुके हुए भी कार्य हैं, जो नहीं हो पा रहे थे, उनको भी आज के दिन अगर आप चाहेंगे तो पूरा कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, वे भी अपनी पढ़ाई को बहुत ही उन्नत तरीके से कर सकते हैं और उसके बहुत ही अच्छे परिणाम उनको प्राप्त होने की काफ़ी संभावना है। प्रिय साथियों, उपाय आज के दिन आप क्या करें? उपाय आपके लिए बनता है कि मंगल यंत्र अपने पूजा घर में स्थापित करें और फिर आप उसकी करें नित्य प्रतिदिन पूजा। आगे बात करेंगे वृषभ राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका टॉरस साइन है। तो प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि आज के दिन आप कहीं कोई जो आपके माता-पिता हैं, अगर आप उनके लिए उनका अनादर करते हैं, एक तरीके से अपमान करते हैं, तो ये मान के चलिए कि उनका जो क्रोध है, जो हो सकता है कि वो आपसे कह ना पाएँ, लेकिन अंदर से जो आत्मा से जो निकलती है, बद्दुआएं जो निकलती हैं, या गुस्स क्रोध में, यूँ तो बच्चों को अपने कभी बद्दुआएं नहीं निकलती हैं अपने बुजुर्गों के द्वारा, लेकिन कहीं ना कहीं जब उनका मन व्यथित होता है, दुखी होता है अपमान सुन करके, देख करके, तो फिर तो कहीं ना कहीं वो उसका नुकसान उठाना पड़ता है। तो यहाँ पर मेरा आपसे सिर्फ इतना ही कहना है कि अपने घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनका मान सम्मान जरूर रखिएगा और अपने आज के दिन आप जो भी गाड़ी वगैरह चलाते हैं बहुत संभल करके चलाएं, चोट आदि लगने का भी भय बन रहा है, तो गाड़ी बहुत संभल करके चलाएं, ड्राइव बहुत संभल करके करें, सावधानी से करें, या फिर कहीं अगर रोड वगैरह क्रॉस कर रहे हैं, पैदल चल रहे हैं, तो वहाँ पर भी बहुत मतलब संभल करके चलिएगा, क्योंकि अचानक कोई एक्सीडेंट या चोट लगने का भी भय बना हुआ है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि कार्य क्षेत्र में भी आप दिन प्रतिदिन कुछ अच्छा करें, आगे बढ़ें, सफलता आपको प्राप्त हो, तो फिर उसके लिए क्या करना है? उसके लिए तो प्रिय साथियों फिर आपको यही करना है कि आप हो सके तो शनि का, शनि देव का व्रत करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा शनिदेव का व्रत करना। और संध्या के समय आप शनि मंदिर में जाएं और वहां जाकर के शनिदेव की पूजा अर्चना करें, यही आपके लिए आज का उपाय बनता है। आगे बात करते हैं जो हमारे मिथुन राशि के हमारे मित्र हैं, जिनका जेमिनी साइन है। साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि आज के दिन आप मिथुन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका वैवाहिक जीवन बहुत सुखद रहेगा। वैवाहिक सुखों का आप भरपूर आनंद लेने वाले हैं और अपने जीवन साथी के साथ भी आप रह करके बहुत आनंदित महसूस करेंगे और उनकी बातों से भी आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। तो आज का जो दिन है ये आपके वैवाहिक सुख प्राप्त करने का दिन है। लेकिन दूसरी ओर आपका जो कार्य क्षेत्र है, अपने कार्य क्षेत्र में भी आप कुछ अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे अपने कार्य को लेकर के, और कुछ अच्छे परिणाम, अच्छे रिजल्ट्स की प्राप्ति भी आज के दिन आपको हो पाएगी। बेशक चाहे आपको और दूसरी कुछ परेशानियां ज़्यादा रही हों अब तक, लेकिन आज के दिन कुछ ना कुछ अच्छा आपके कार्य क्षेत्र में ऐसा होगा कि जिससे कि आपका मन भी काफ़ी प्रसन्न रहेगा। उपाय आप क्या करें? उपाय अगर आपने करना है तो दुर्गा कवच का पाठ करें आज के दिन, आपके लिए सारे समस्याएं आपकी दूर होंगी, कष्ट दूर होंगे। आगे बात करेंगे जो हमारे कर्क राशि के मित्र हैं। तो प्रिय साथियों, आप कर्क राशि के मित्रों को हम बताना चाहेंगे कि देखिए, आज के दिन आपके विरोधी भी शांत रहेंगे, और आपके साथ वो इस तरीके का व्यवहार करेंगे आकर के कि जैसे कि कोई पुरानी ना तो कोई मन में मैल है उनके, ना कोई शत्रुता है, ना कोई उन आपको लेकर के कोई विरोध है। कुछ इस प्रकार का आपके साथ अचानक व्यवहार भी हो सकता है आपके जो विरोधी हैं उनका ही। आपको भी उनका ये एटीट्यूड या ये बिहेवियर देख करके थोड़ा जरूर सरप्राइज होगा। लेकिन यहाँ पर हम आपसे कह रहे हैं कि ठीक है, सब कुछ ठीक है, फिर भी आप उन पर आंख बंद करके विश्वास बिल्कुल ना करें। दूसरी ओर मैं आपसे इतना भी बताना चाहूँगा कि इसी के साथ साथ अगर आप कहीं बैंकिंग वगैरह में कोई मतलब अपने लिए कोई लोन आदि के लिए बैंक्स वगैरह में कोई ट्राई कर रहे थे, एफर्ट कर रहे थे, तो वहाँ से भी आपका कार्य बन सकता है। साथ ही स्वास्थ्य भी आपका आज अच्छा बना रहेगा आज के दिन। तो स्वास्थ्य को लेकर के भी कोई ज़्यादा विशेष समस्या आपके सामने नहीं आएगी। कोई छोटी मोटी अगर आती है तो वो तो एक अलग बात है। ओवरऑल स्वास्थ्य आपका अच्छा बना रहेगा। उपाय आप क्या करें आज के दिन? तो प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि अगर आप कर्क राशि के जातक मंगल स्तोत्र का पाठ करते हैं तो आपके लिए ये बहुत ही सुंदर परिणाम देगा। सिंह राशि की बात करते हैं जिनका लियो साइन है। प्रिय साथियों, आपसे बताना चाहेंगे कि देखिए आज के दिन जो आप लियो साइन के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही सुखद परिणाम आने की संभावना बन रही है और बड़ी प्रबल संभावना है। तो आज के दिन आप इस दिन का भरपूर लाभ लीजिए, अपनी पढ़ाई करके कुछ अच्छी सफलता अर्जित आप कर सकते हैं। ग्रहों की ओर से पूरा सपोर्ट और सहयोग आपको मिलने वाला है। जो प्रोफेशन से जुड़े लोग हैं वे भी कुछ आज चाहें तो अच्छे और महत्वपूर्ण और बड़े डिसीजंस ले सकते हैं। आज के दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीजंस जो होंगे वे काफ़ी आपके लिए लाभकारी होंगे। उनके आने वाले दिनों में अच्छे परिणाम आपको मिलेंगे, अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलने वाले हैं। इस बात को भी हम आपसे बताना चाहते हैं। प्रिय साथियों, दूसरी ओर जहां इस एक ओर तो ये रहेगा, वहीं दूसरी ओर जो हायर स्टडीज कर रहे हैं स्टूडेंट्स वे भी अच्छे परिणामों की प्राप्ति कर पाएंगे। और आप जो सिंह राशि के जातक हैं, आपको भी सामाजिक क्षेत्र से अगर आप जुड़े हुए हैं तो सोशल एक्टिविटीज़ की तरफ आपका रुख अधिक रहेगा। आज आप चाहेंगे कि कुछ समाज में जाकर के कुछ सेवा नाम की चीज़ जैसे होती है वो कुछ करें, आपकी रुचि कुछ इस तरफ जरा ज़्यादा रहेगी। उपाय आप क्या करें? उपाय आपके लिए बनता है कि सिर्फ और सिर्फ आप हनुमान जी की पूजा करें, हनुमान स्तोत्र का पाठ करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें। यही आपके लिए सर्वोत्तम उपाय है आज के लिए। आगे बात करते हैं जो हमारे कन्या राशि के मित्र हैं जिनका विर्गो साइन बनता है। प्रिय साथियों, आपके लिए बताना चाहेंगे कि देखिए सुख सुविधाओं का तो लाभ आज पूरा आपको मिलने वाला है।
आप लाभ जरूर लेने वाले हैं। इसके साथ साथ अपनी माता का आशीर्वाद और स्नेह भी आपको भरपूर मिलेगा और उनसे किसी ना किसी प्रकार के लाभ की भी प्राप्ति आपको आज के दिन हो सकती है। और दूसरी बात क्या है? दूसरी बात यह है कि आपको अपने ससुराल पक्ष से भी या तो कोई अच्छा समाचार मिल सकता है या कोई अच्छा गिफ्ट आपको मिल सकता है, जिससे कि आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। और जो दूसरी परेशानियां हैं जीवन से जुड़ी हुई, चाहे वैवाहिक जीवन से हैं, चाहे किसी भी क्षेत्र से जुड़ी हुई हैं, अगर आप चाहते हैं कि वो भी आपके जीवन में ना हो तो फिर आपको करना है आज के दिन अर्गला स्तोत्र का पाठ। दुर्गा सप्तशती में अर्गला स्तोत्र होता है, उसका आप पाठ करेंगे। मुश्किल से पाँच मिनट का पाठ है, अगर आप वो करेंगे तो आपके सारे दुख दूर होंगे। प्रिय साथियों, आप करेंगे बात आपसे जो हमारे तुला राशि के मित्र हैं, जिनका लिब्रा साइन बनता है, तो आपको बताना चाहेंगे कि आपको अपने कार्य के सिलसिले में कोई छोटी मोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है और यह यात्रा आपके लिए सुखद रहेगी। दूसरी ओर अगर आप ये चाहते हैं कि आप अपने छोटे भाई बहनों के द्वारा कोई आपको सहयोग की प्राप्ति हो या आप उनसे किसी प्रकार के सहयोग की अपेक्षा कर रहे हैं, तो वहाँ पर भी ये अपेक्षा आपकी पूरी होगी। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि आज के दिन आपका पराक्रम और आपका एनर्जी लेवल बहुत ही अच्छा रहेगा, मेंटेन रहेगा और आप परिश्रम करने पर अधिक बल देंगे, जो कि एक अच्छी सोच है। अब क्योंकि पराक्रम भी अच्छा रहेगा, एनर्जी लेवल भी मेंटेन रहेगा, तो परिश्रम करने में तो कोई हर्ज है नहीं, कोई बुराई नहीं है। और परेश आप अगर परिश्रम करेंगे तो समझ लीजिए कि आपका भाग्य भी आपके साथ होगा और आप कुछ अच्छे रिजल्ट्स अचीव कर पाएंगे। तो आज का जो दिन है मध्यम से ऊपर है आपके लिए। उपाय आप क्या कीजिए? उपाय अगर आप करना चाहते हैं तो एक ही उपाय है आपके लिए कि भगवान शंकर जी की पूजा करें। आप भगवान शंकर जी के मंदिर में जाकर के आप प्रसाद चढ़ाएं और वहीं बैठ करके अगर आप कच्चे दूध से उनका रुद्राभिषेक करते हैं तो ये आपके लिए सर्वोत्तम उपाय रहेगा तुला राशि के जातकों के लिए आज का। आगे बात करते हैं वृश्चिक राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका स्कॉर्पियो साइन। प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, घर के बड़े बुजुर्ग तो आपके ऊपर मेहरबान रहेंगे ही, साथ ही आपके जो घर परिजन हैं, घर के जो मेंबर्स हैं, घर के परिवार के जो सदस्य हैं, उनका भी आपके साथ तालमेल अच्छा बना रहेगा, उनका सहयोग पूरा आपको मिलेगा। आप भी पूरी तरीके से उनको सहयोग देने के लिए तत्पर रहेंगे। और अपने पैसे का भी अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं मनी को, या उसकी सेविंग करना चाहते हैं, तो वो भी योजनाबद्ध तरीके से अगर आप करेंगे तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी और आपकी धन संचय की जो एक तरीके से स्थिति है काफ़ी बेटर रहेगी आज के दिन। उपाय आप क्या करें? उपाय आपको ये ही करना है कि अगर आप चाहते हैं कि बाकी दूसरे क्षेत्रों में भी आपको परेशानियों का सामना ना करना पड़े तो भगवान विष्णु जी की पूजा करें और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ प्रातः स्नान करने के पश्चात जरूर कर लें, चाहे दस ही मिनट के लिए करें।
अब आगे बात करेंगे जो हमारे धनु राशि के जातक हैं, जिनका सेजिटेरियस साइन है। तो प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि आज आप धनु राशि के जो जातक हैं हमारे, काफ़ी प्रसन्नचित्त रहेंगे, आप काफ़ी प्रसन्नचित्त मुद्रा में रहेंगे। और इस प्रसन्नचित्त मुद्रा में रहने का जो एक विशेष कारण है वो है आपका अपना जीवन साथी। जीवन साथी आज के दिन आपको ये सोचेगा कि मैं किस तरीके से अधिक से अधिक आपको प्यार करूं, आपके ऊपर न्यौछावर रहने का उसका पूरा का पूरा मन बना रहेगा और वो चाहेगा कि भाई आपके साथ ही समय व्यतीत अधिक हो और आपकी भी कुछ ऐसी ही इच्छा होगी उनका व्यवहार देख करके। आप भी उनके साथ रहना पसंद करेंगे और अपने वैवाहिक सुखों का भरपूर लेंगे आनंद। प्रिय साथियों, दूसरी ओर जहां एक और वैवाहिक जीवन में तो आप आनंद लेंगे ही, कुछ कार्य क्षेत्र से जुड़ी हुई कुछ समस्याओं का भी हल आपके द्वारा जरूर हो पाएगा, उसको लेकर के भी आप काफ़ी संतुष्ट रहेंगे। बस थोड़ी सी अगर आपको निराशा रहेगी तो वो रहेगी कि आपके अंदर जो परिश्रम करने की इच्छा जागृत होती है वो आप परिश्रम पूरी तरह से कर नहीं पा रहे हैं जितना कि आप करना चाहेंगे, क्योंकि आपका एनर्जी लेवल यानी कि पराक्रम कहीं ना कहीं किसी ना किसी मात्रा में प्रभावित जरूर है। अब वो प्रभावित ना हो और आप पूरी तरह से परिश्रम करके अच्छे परिणामों की प्राप्ति करें अपने जीवन में आज के दिन, तो उसके लिए आपको सिर्फ एक उपाय करना है कि हनुमान जी की प्रतिमा पर जाकर के आप सिंदूर का चोला जरूर चढ़ाएं और वहीं पर बैठ करके हनुमान जी का स्तोत्र करें, मंगल स्तोत्र कर लें चाहे हनुमान स्तोत्र करें, दोनों में से कोई भी एक कर सकते हैं। उसके बाद प्रसाद जरूर चढ़ाएं और सरसों के तेल का दीपक भी वहां पर जरूर जलाएं। आगे बात करते हैं मकर राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका कैप्रिकॉर्न साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि देखिए, दूर दराज की यात्राएं बड़ी सुखद और लाभकारी रहेंगी अगर आज के दिन आप यात्रा करने की कोई प्लानिंग कर रहे हैं या यात्रा पर निकल रहे हैं। हाँ, थोड़ा सा खर्च जरूर हो सकता है धन का, लेकिन ये खर्च भी आपको इसका मतलब कोई ज़्यादा महसूस नहीं होगा। क्यों नहीं होगा कि जब यात्रा सुखद होती है और उसके कुछ अच्छे बेटर रिजल्ट्स व्यक्ति को मिलते हैं तो थोड़ा बहुत अगर पैसा खर्च भी होता है तो व्यक्ति उसको इग्नोर कर देता है, उसकी ज़्यादा केयर नहीं करता, परवाह नहीं करता। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर कहेंगे कि देखिए, जहां एक और आपके लिए हमने कहा कि यात्रा आप जिस कार्य से भी जा रहे हैं सुखद रहेगी, अच्छे रिजल्ट्स देगी, वहीं पर दूसरी ओर थोड़ा सा धन का संचय जो आपके द्वारा किया हुआ था उसमें कमी आने के भी संकेत है। यानी कि जिस मात्रा में धन का संचय आपके द्वारा किया गया है पास्ट में, वो आज के दिन किसी ना किसी कारणवश वो धन निकालना पड़ सकता है, विड्रॉ करना पड़ सकता है। लेकिन अब हम आपको यहां पर सिर्फ इतना ही कहना चाहेंगे कि जहां तक भी हो सके और जितना हो सके पॉसिबल, आप अपने जमा किए हुई धनराशि को अगर ना छेड़ें तो आपके लिए बहुत बहुत अच्छा रहने वाला है। कोशिश आपकी यही रहनी चाहिए कि आपके द्वारा किया गया धन संचय आपको बिल्कुल नहीं हाथ लगाना है। प्रिय साथियों, अब आप अगर कहते हैं कि भाई मैं तो कोशिश करूंगा, लेकिन जब ग्रहों का ऐसा इशारा है तो फिर मैं कैसे सक्सेस हो पाऊंगा, तो उसके लिए हम आपको उपाय दे रहे हैं। आप उपाय करें, मारुति स्तोत्र का पाठ करें। मारुति स्तोत्र, इसका पाठ अगर आप करेंगे तो निश्चित रूप से आपका धन भी सुरक्षित रहेगा और बाकी के जो दूसरे रुके हुए कार्य हैं वो भी पूरे होंगे और जहां पर जो परेशानियां आपको फेस करनी पड़ती हैं, करनी पड़ रही हैं, वो भी दूर होंगी अकेले इस उपाय के करने से। आगे बात करते हैं कुंभ राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका एक्वेरियस साइन है। प्रिय साथियों, यूं तो साढ़े साती का भी प्रभाव है आपके ऊपर, तो साढ़े साती को के तो जरूर करें आप उपाय, ताकि आपके, और क्योंकि मंगल और शनि एक साथ विराजमान है आपके लगन भाव में, तो यहाँ पर क्या है कि थोड़ा क्रोध की अधिकता रहने वाली है आपके दिमाग में और दिल में, और क्रोध होने से क्या होता है कि हालात बेकाबू भी हो जाते हैं, हालात बिगड़ते भी हैं। तो इसलिए जहाँ तक हो सके अपने क्रोध पर तो नियंत्रण रखिएगा, लेकिन मित्र आपके बड़ा सहयोग करेंगे आपको आज। मित्रगण जो हैं आपके काफ़ी सहयोग, सहयोगी साबित होंगे और उनके साथ आप अच्छा समय व्यतीत करना पसंद करेंगे, कहीं जाना पसंद करेंगे, किसी छोटी मोटी यात्रा पर भी आप जा सकते हैं और उनके ऊपर आप अपने धन का व्यय भी कर, करेंगे। और प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, जो स्टूडेंट्स हैं वो भी आज अपनी पढ़ाई को लेकर के कुछ अच्छे परिणामों की प्राप्ति जरूर कर पाएंगे। तो साथियों, उपाय आपके लिए एक बनता है कि आप सिर्फ और सिर्फ एक उपाय करें कि हनुमान जी के मंदिर में जाएं और हनुमान जी के श्री चरणों में गुलाब के फूलों की माला ले जाकर के चढ़ाएं और साथ में एक पान जो चबाने वाला होता है, गुलकंद वाला मीठा पान, वो भी उनके श्री चरणों में जरूर चढ़ा करके और वहां पर कुछ मीठा प्रसाद चढ़ाएं मीठे का, जैसे कि बेसन के लड्डू या बूंदी, और जितना अधिक से अधिक आप उसका वितरण करेंगे, बांटेंगे प्रसाद को, उतना ही वो उपाय के तौर पर आपको लाभ देगा। अब अंत में बात करते हैं मीन राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका पाइसेस साइन बनता है। प्रिय साथियों, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि जो हमारे मीन राशि के जातक हैं, आपके लिए आपके कार्य क्षेत्र में जो भी समस्याएं हैं वो दूर होंगी। और आज का जो दिन है आपका अपने कार्य क्षेत्र से जुड़ा हुआ, आपका दिन आज बड़ा सुखद रहने वाला है। कुछ आपके मनचाहे परिणामों की प्राप्ति आपको हो पाएगी और यहाँ तक कि, कि आपके जो कलीग्स हैं या फिर जो आपके जूनियर हैं, सभी आपके कार्य में आपको पूरा पूरा सहयोग देंगे, उनका पूरा सहयोग भी मिलेगा और इस वजह से आपका मन काफ़ी प्रसन्न होगा। और ये भी हो सकता है कि आज आप अपना कार्य समय से पहले पूरा कर लें, जो भी आपका कार्य है आपके ऑफिस में, कार्यालय में, फैक्ट्री में, और वो करके आज आप हो सकता है कि थोड़ा पहले निकल जाएं अपने परिवार से मिलने के लिए, अपने परिवार को समय देने के लिए, अपने जीवन साथी के साथ अपना समय व्यतीत करने के लिए। और ये भी पॉसिबल है कि आज आप अपने परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ जा सकते हैं रात को कहीं डिनर पे या घूमने के लिए, ऐसा भी प्लानिंग आपकी बन सकती है। उपाय आज के दिन आप क्या करें? उपाय आपके लिए यही बनता है कि प्रातःकाल प्रातःकाल जब आप उठेंगे तो एक तो शहद पानी में मिला करके आप वो ले सकते हैं। शहद जरूर अपनी जीभ जबान पर रखिएगा, जीभ पर, जिह्वा पर रखिएगा, उसको जरूर आप उसका सेवन करें। शहद का थोड़ी सी मात्रा में करें, लेकिन जरूर करें। ये भी आपके लिए एक किसी उत्तम उपाय से कम नहीं है। तो प्रिय साथियों, ये था आप सभी बारह राशियों के जो हमारे मित्र हैं, लेकर के मेष से और मीन तक उनका दैनिक राशिफल दिनांक पंद्रह तारीख का, 15 अप्रैल सन 2024 दिन सोमवार का। और हमने इस दैनिक राशिफल के माध्यम से आप सभी को ये बताने की कोशिश की है कि आपका आज का दिन 15 अप्रैल का कैसा रहने वाला है, कैसा निकलने वाला है। तो साथियों, अब हम अपने इस कार्यक्रम का यहाँ समापन करना चाहेंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेनी चाहेंगे इजाज़त। इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।